तो दोस्तों स्वागत है आप लोग का एक और नई वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग अपना चैनल ग्रो करा सकते हैं और मोनेटाइजेशन के टाइम आप लोग कैसे ये ट्रिक लगाकर अच्छे तरीके से मोनेटाइज करा सकते हैं। जैसे कि मैं बता दूं कि आप लोग कैसे चूज कर सकते हैं category, यानी बहुत लोगों को पता ही नहीं है कि कौन सी category किस चैनल के लिए यूजफुल होती है और कब यूज किया जाता है और किस चैनल को कब किस चैनल के लिए category कौन सी अच्छी होती है। तो जैसे कि ये टेक्निकल है यूट्यूब वाले बाबा जी, इनका कौन सा चैनल का category है और मेरा कौन सा चैनल का category है और ये कुछ आप लोग को जैसे फिटिंग का है, बॉडी बनाने वाला, वो सब कौन सा category है, मैं इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा। तो आप लोग इस वीडियो को स्क्रिप्ट ना कीजिएगा, स्क्रिप्ट नहीं करेंगे तो आप लोग बहुत ही अच्छा क्या कर सकते हैं कि यहाँ से अपने चैनल को लाभ उठाने के लिए जानकारी पा सकते हैं। तो आप लोग का चैनल ग्रो हो रहा है और मोनेटाइजेशन भी अप्लाई करने का टाइम आ गया है, लेकिन आप लोग को पता नहीं है कि आप लोग का कौन सा category है। तो category चूज करने के लिए वाई टी एप्लीकेशन को आप लोग को डाउनलोड कर लेना है। वाई टी एप्लीकेशन को आप लोग दोस्तों डाउनलोड जब कर लेते हैं तो क्या होता है कि आप लोग को यहाँ से पता चल जाता है और कैसे आप लोग पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे कंटेंट वाले ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर दीजिएगा और दोस्तों ये वाली जो मैं कल वीडियो चढ़ाया था उस वीडियो को प्लीज़ जाकर आप लोग वॉच कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोग के लिए बहुत सारा मेहनत करता हूँ और वीडियो बनाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि मैं एक वीडियो पे क्लिक कर देता हूँ, तो वीडियो पर जैसे आप लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद क्या होता है कि यहाँ पे आप लोग का सब नॉर्मल वॉर्मल दिखा देता है। तो यहाँ पे पेंसिल वाला जो आइकन है दोस्तों उस पर आप लोग क्लिक कर लीजिएगा। जब पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करते हैं तो फर्स्ट में टाइटल दिखा देता है, डिस्क्रिप्शन दिखाता है सेकेंड में, और यहाँ पे पब्लिक कर सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे नो एंड इस तरह का फिर प्लेलिस्ट। तो इससे हमारा कोई भी काम नहीं है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ मोर वाले ऑप्शन पर आप लोग को क्या करना है दोस्तों कि कर देना है क्लिक। जब इस पर आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे अपना कुछ टैग डाल सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं कि आप लोग के वीडियो पे कोई यहाँ से रिमिक्सिंग करे या जैसे हम लोग वीडियो बनाते हैं उसी तरह का वीडियो बनाए कि नहीं। तो देखिए जब category वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करते हैं, जैसे कि मैं category वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया, तो आप लोग का चैनल जैसे रिलेटिव है टेक्निकल से, तो यहाँ पे साइंस एंड टेक्निकल दोस्तों जिसको भी पता नहीं है वो अच्छी तरह से देख ले और क्या करेगा कि यहाँ पे अपना चूज कर लेगा। साइंस एंड टेक्निकल पर आप लोग चूज कर लीजिएगा और चूज करने के बाद क्या कीजिएगा कि यहाँ से सेटअप कर दे सकते हैं। तो इसके बाद से क्या है कि देखिए पब्लिक न्यूज, पब्लिक ब्लॉग जैसे देख सकते हैं, तो पब्लिक ब्लॉग का जो चैनल होता है वो ब्लॉगिंग के लिए होता है। उसके बाद से क्या होता है कि यहाँ पे how to style, how to style का मतलब क्या होता है कि आप लोगों को मैं स्टार्टिंग से ही बता देता हूँ। स्टार्टिंग से बताने के बाद जैसे व्हीकल से आप लोग वे बाइक राइडिंग जैसा वीडियो आप लोग बनाते हैं तो यहाँ पे आप लोग का वो category होगा। कॉमेडी का जो वीडियो बनाता है उसके लिए कॉमेडी वाला category होगा। एजुकेशन से रिलेटिव जैसे कि एजुकेशन का बनाया जाता है तो यहाँ पे क्या होता है, पढ़ाई लिखाई के लिए आप लोग वीडियो यानी अपना चैनल बनाए हैं तो यहाँ पे एजुकेशन आप लोग चूज कर सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पे इंटरटेनमेंट है जो आप लोग को हंसाता है, जैसे आप लोग हंसाने वाला वीडियो बनाते हैं, किसी को इंटरटेनमेंट करते हैं तो क्या होता है कि यहाँ पे आप लोग इंटरटेनमेंट चूज कर लेंगे। उसके बाद क्या होता है कि फिल्म एनिमेशन, ये क्या होता है कि जैसे कि फिल्म आप लोग अपलोड करते हैं चैनल पे तो क्या होता है कि आप लोग को यहाँ पे फिल्म चूज कर लेना है। तो दोस्तों इसी प्रकार आप लोग जो भी आपके चैनल का होगा वैसा आप लोग चूज कर लीजिएगा और इसी तरह आप लोग category अपना चूज कर सकते हैं। मैं ऑलरेडी अपना चूज कर लिया हूँ, इसीलिए मेरा वीडियो क्या होता है कि category choose करने से जब आप जिस category में वीडियो बनाकर छोड़ते हैं तो क्या होता है कि उसमें ज़्यादा रिकमेंड करता है यूट्यूब और आप लोग के चैनल पे अच्छा खासा व्यूज आता है। तो आप लोग को ये वीडियो कैसी लगी आप लोग इस वीडियो में कमेंट कर दीजिएगा। मैं इसी तरह का आप लोग के लिए कुछ खास वीडियो बहुत ही जल्द लाऊंगा और एक अर्निंग एप्लीकेशन से रिलेटिव वीडियो आने वाली है। इसके लिए आप लोग क्या करना है कि इस वीडियो को आप लोग को लाइक कर देना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video guys.